हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का account किसी दूसरी ब्रांच में कैसे transfer कर सकते हैं। यानी दोस्तों, यदि आपका account किसी ब्रांच में पहले से था और दोस्तों आप है जो दूसरी जगह रहने लग गए हैं, यानी आप कहीं दूसरी जगह शिफ्ट हो गए हैं, तो दोस्तों आपको यहाँ पे ब्रांच में विजिट करने में परेशानी होती होगी। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपना होम ब्रांच है वो कैसे transfer कर सकते हैं। यानी दोस्तों आपका account पहले किसी जैसे sbi की शाखा में था और दोस्तों अब आप अपनी नज़दीकी शाखा में कैसे उसको online transfer कर सकते हैं, इसका प्रोसेस हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देख सको। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले इसके लिए आपके पास yono sbi का एप्लीकेशन होना ज़रूरी है और इस एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे डाउनलोड करके और इसको इंस्टॉल कर लेना है और इसको ओपन कर लेना है। और दोस्तों इसके लिए आपके पास इसका जो account है वो आपको यहाँ पे पहले से होना चाहिए, अन्यथा आप इसमें अपना यूज़र नेम और पासवर्ड से आप जो इसमें लॉगिन हो जाना है। तो दोस्तों हमने इसको सिंपली ओपन कर लिया है और इसमें हम सबसे पहले यहाँ पे लॉगिन हो जाते हैं। हमने पहले से इसमें account बनाया हुआ है तो हम यहाँ पर एम पिन के द्वारा इसमें लॉगिन हो जाते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे सक्सेसफुली लॉगिन कर चुके हैं। लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से इस एप्लीकेशन का इंटरफेस है वो नज़र आएगा। इसमें आपको यहाँ पे नीचे में थोड़ा सा यहाँ पे स्लाइड करना है और दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे नीचे आप जो भी ये देख रहे हैं इसमें आपको यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा बिल पेमेंट के ऊपर में। जो ये सर्विस रिक्वेस्ट का ऑप्शन देख रहे हैं आपको यहाँ पे टैप करना है। जैसे ही आप सर्विस रिक्वेस्ट पे टैप करते हो, सर्विस रिक्वेस्ट के अंतर्गत आपको यहाँ पे एक बीच में account का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों account के ऑप्शन पे आपको यहाँ पे टैप करना है। जैसे ही आप account के ऑप्शन पे टैप करते हो आपको फिर से यहाँ पे जो account सेक्शन का जो है इसके अंतर्गत आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेंज होम ब्रांच। तो दोस्तों आपको यहाँ पे चेंज होम ब्रांच पे क्लिक करना है। दोस्तों अब आप देख सकते हैं आपका यहाँ पे account है वो शो कर रहा है। यदि आपका एक से अधिक account है तो वो आपको यहाँ पे शो कर दिए जाएंगे। तो मेरा sbi में एक ही account है तो मेरे को ये शो कर रहा है। इसके बाद में आपको यहाँ पे यदि आपका एक से अधिक account है तो उस account को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे नीचे में नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे सेलेक्ट बाय जीपीएस और सेलेक्ट बाय लोकेशन। दोस्तों जीपीएस का मतलब यह है कि आप जहाँ भी रहते हैं आपके नज़दीक में जो भी ब्रांच है sbi की वो आपको यहाँ पे शो कर दी जाएगी। इसके अलावा सेलेक्ट बाय लोकेशन के आधार पर यदि आप करते हैं तो आप अपनी लोकेशन के अनुसार आप जो भी सेलेक्ट करोगे वो ब्रांच आप है जो चूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों आप इनमें से दोनों में से आपको जो अच्छा लगे जीपीएस के माध्यम से करोगे तो आपकी लोकेशन के अनुसार ऑटोमेटिक डिटेल है वो भेज कर लेगा कि आपके नज़दीक में कौन सी sbi की ब्रांच है जिसमें आप अपना account है वो transfer कर सकते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे सेलेक्ट बाय लोकेशन के ऊपर टैप करते हैं और दोस्तों आपको यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है सबसे पहले। जैसा हमारा स्टेट राजस्थान है, आप अन्य किसी स्टेट में आप transfer करना चाहते हैं तो भी आप है जो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप ब्रांच लोकेशन और ब्रांच कोड दोनों ऑप्शन दिए गए हैं। आप यहाँ से ब्रांच कोड का ऑप्शन सेलेक्ट करके और डायरेक्टली उस ब्रांच का कोड टाइप करके और उस ब्रांच को है जो सेलेक्ट कर सकते हैं। और आप यहाँ आप चाहो तो यहाँ पे सिटी और आपको यहाँ पे जो भी आपका जो उसका एड्रेस है उसके अनुसार भी आप इसको फिलअप कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लिया है, कोई भी जैसे हमने जैसे हमने जयपुर सेलेक्ट किया है, जयपुर के अंतर्गत जो भी आपका उसका एरिया है उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए जहाँ बैंक स्थित है। इसके अलावा यदि आप ब्रांच कोड जानते हैं किसी भी बैंक आपके आसपास की है तो आप ब्रांच कोड यहाँ एंटर करके और आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। आप उस ओटीपी को फिल करने के बाद में कंफर्म पे क्लिक करोगे। कंफर्म करने के बाद में आपका जो होम ब्रांच है वो चेंज कर दिया जाएगा। यानी दोस्तों पहले का जो बैंक है उसमें आपका कोई भी लेन देन नहीं रहेगा। आप नया बैंक आपका जो transfer होएगा उस पर आपको यहाँ पे वहाँ से जाके और आप नई पासबुक है वो ले सकते हैं। और दोस्तों उस बैंक से आप है जो होम ब्रांच की तरह है आप ट्रांजैक्शन लेन देन है वो कर सकते हैं। जैसे बैंक में आप एंट्री करवा सकते हैं, आप उस बैंक से कैश डिपॉजिट करवा सकते हैं, कैश ले सकते हैं। जैसे वो सारे काम है वो आप होम ब्रांच में आप transfer करोगे उसमें आप है दोस्तों कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको किसी भी बैंक में आपको यहाँ पे transfer करना है तो यहाँ से आप है जो online अपना account transfer कर सकते हैं। यदि आपको कोई परेशानी है या आप कहीं पर भी रहते हैं, दूसरी जगह रहते हैं और आप दूसरी जगह शिफ्ट हो गए, अपना होम ब्रांच चेंज करना चाहते हैं sbi का, तो आप online इस तरह से कर सकते हैं। और दोस्तों आप उस बैंक में विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना बैंक है वो online transfer कर सकते हैं account एक जगह से दूसरी जगह के लिए। तो दोस्तों यह था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।